सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो samsung ने रिसेंटली samsung के a50 में एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट दिया है, इंडिया में दिया है दोस्तों। तो कितने साइज का है अपडेट फाइल और क्या कुछ इस अपडेट में आपको देखने को मिलेगा। अभी ये अपडेट samsung ने OTA के थ्रू नहीं रिलीज किया है, यानी आप अगर सेटिंग में जाएंगे सॉफ्टवेयर अपडेट चेक कीजिएगा तो आपको अपडेट नहीं मिलेगा। तो किस तरह से आपको इस अपडेट को इंस्टॉल करना है सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा दोस्तों। साथ में कौन सा सिक्योरिटी पैच है, क्या कुछ इस अपडेट में samsung ने इंप्रूवमेंट्स किया है वो भी मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 40 लाइक, 40 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो samsung ने अपडेट तो रिलीज किया है इंडिया में, लेकिन आपको यह अपडेट, अ, स्मार्ट स्विच के थ्रू मिलेगा, यानी आपको अपने डिवाइस को पीसी से कनेक्ट करना होगा और स्मार्ट स्विच में चेक करना होगा तो आपको अपडेट मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटेस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन। और बात करें अपडेट साइज की तो 4277 MB का अपडेट फाइल है, जो कि काफ़ी बड़ा अपडेट फाइल है। तो कुछ यूजर्स पूछेंगे कि काफ़ी बड़ा अपडेट फाइल है, इतना बड़ा तो सिक्योरिटी पैच अपडेट नहीं होता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो स्मार्ट स्विच से जो अपडेट आता है वो पूरा वर्जन होता है। जैसे आप एंड्रॉयड 10 अभी रन कर रहा है samsung A50 में, तो उसका फुल वर्जन आ जाएगा, जो नया अपडेट आएगा उसके इंक्लूड किए हुए। जैसे अभी जो सितंबर का सिक्योरिटी पैच अभी आया है इस अपडेट में, तो सितंबर के सिक्योरिटी पैच के साथ एंड्रॉयड 10 का जो वर्जन है वो भी इंस्टॉल हो जाएगा। जो आपका वर्जन है वो एकदम फ्रेश हो जाएगा दोस्तों, कोई भी बग्स कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेंगे, क्योंकि जो आपका बग्स प्रॉब्लम आता है वो OTA updates के थ्रू आता है। और ये samsung की तरफ से अपडेट आया है, इसे आप मैनुअली कर रहे हैं। जैसे न्यू आप कोई डिवाइस परचेस करते हैं या फिर आप अपने डिवाइस को रीसेट करते हैं, तो आप जब इस अपडेट को कंटिन्यू कीजिएगा तो आप रीसेट हो जाएगा आपका डिवाइस और जो नया फर्मवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा, जो कि लेटेस्ट सितंबर के सिक्योरिटी पैच के साथ इंस्टॉल हो जाएगा। तो अगर आपको लेटेस्ट सितंबर के सिक्योरिटी पैच में अपडेट करना है तो सबसे पहले तो आपके पास पीसी या फिर लैपटॉप होना चाहिए। उससे आप, अ, samsung स्मार्ट स्विच से अपने डिवाइस को अपडेट कर लीजिएगा। और बहुत जल्द अपडेट भी आ जाएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप एक दो दिन बाद इस वीडियो को देख रहे हों या फिर आज भी samsung रिलीज कर सकता है। तो हो सकता है आज आप इस वीडियो को देख रहे हों या फिर कल देख रहे हों तो samsung रिलीज कर दे ओटीए के थ्रू, यानी आप अपने डिवाइस से ही अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी तक मैंने जब चेक किया है तो अपडेट नहीं रिलीज किया गया है। हो सकता है कि आज भी samsung रिलीज कर दे अपडेट सितंबर का सिक्योरिटी पैच इंडिया में। तो मैंने जब चेक किया तो कोई भी अपडेट अभी नहीं आया हुआ है। हो सकता है फ्यूचर में आपको नया अपडेट देखने को मिल जाए सितंबर के सिक्योरिटी पैच के साथ, क्योंकि जब भी samsung स्मार्ट स्विच से अपडेट देता है उसके एक दो दिन में या फिर उसी दिन samsung अपडेट को रिलीज कर देता है। तो अगर आपको स्मार्ट स्विच से अपडेट करना आता है पीसी से कनेक्ट करके, पीसी लैपटॉप से, तो आप अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन आपका डिवाइस फॉर्मेट हो जाएगा, रीसेट हो जाएगा, या फिर आप वेट कर सकते हैं, samsung कभी भी अपडेट को रिलीज कर सकता है। तो जैसे ही samsung OTA update के थ्रू samsung a50 में अपडेट को रिलीज करता है इंडिया में, आपको मेरे चैनल पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। बाकी अगर आपको स्मार्ट स्विच से अपडेट करना आता है तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।